भारत सरकार की राजभाषा नियमों के अनुसरण में राजभाषा हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए वर्ष भर कई समारोहों का आयोजन किया जाता है। हर साल की भांति सेल के IISCO इस्पात संयंत्र में राजभाषा पखवाड़ा का आयोजन किया जा रहा है। गत 14 सितंबर मंगलवार को कार्यक्रम की शुरुआत ISP के कॉन्फ्लुएंस हॉल में सेल एंथम गाकर हुई। कार्यक्रम का उद्घाटन मुख्य कार्यपालक अधिकारी ISP, डीएसपी एवं ASP Shri AV Kamlakar, ED work Shri AK Singh, EDMM Shri S Basu, ED projects Shri K B Sunil, acting ED P and A Shri Anup Kumar, CGM incharge services Shri Sanjeev Kumar, CMO Burnpur hospital doctor Sanjay Chaudhary द्वारा दीप प्रज्वलित कर किया गया, जिसके बाद सरस्वती वंदना की प्रस्तुति की गई। उपस्थित CGM P and A Sushri Sushmita Roy ने स्वागत संबोधन से सबका स्वागत किया। तदुपरांत भारत सरकार के गृह मंत्रालय, इस्पात मंत्री व सेल अध्यक्षा सुश्री शोमा मंडल जी का वीडियो संदेश प्रस्तुत किया गया। श्री अनूप कुमार ने वहां उपस्थित एवं वेबिनार के माध्यम से जुड़े सभी अतिथियों का स्वागत किया, जिसके बाद अतिथियों ने बारी बारी से मातृभाषा हिंदी के प्रति अपने विचारों को व्यक्त किया। इस विशेष समारोह में मुख्य अतिथि सीईओ श्री एवी कमलाकर द्वारा हिंदी ई पोर्टल का भी उद्घाटन किया गया। हिंदी भाषा का महत्व बताते हुए श्री कमलाकर जी ने सभी से हिंदी भाषा के प्रचार प्रसार में अपना योगदान देने की अपील की। उन्होंने संयंत्र के बाहर भी राजभाषा के प्रयोग एवं विकास पर जोर देने की बात कही। कार्यक्रम का आयोजन कोविड संबंधित दिशा निर्देशों को ध्यान में रखते हुए किया गया। उल्लेखनीय है कि कार्यक्रम 14 सितंबर से 28 सितंबर तक ISP के राजभाषा विभाग द्वारा आयोजित किया जाएगा। आयोजित विभिन्न प्रकार के प्रतियोगी कार्यक्रमों में लेखन, टिप्पण व प्रारूप लेखन एवं वाद विवाद प्रतियोगिताएं शामिल होंगी। पूरे कार्यक्रम के संचालक राजभाषा अधिकारी श्री चंद्रानंद पाठक ने कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए सभी का आभार व्यक्त किया।